Hello friends, welcome to all of you. मैं प्रशांत चौबे आप सभी का स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो bihar apo 2020 का जो पेपर होने वाला है 7 फरवरी 2021 को, उससे रिलेटेड जो जीएस के क्वेश्चन हैं उसको मैं लेके आया हूँ। तो अभी मध्यकालीन इतिहास का पार्ट चल रहा है, एक वीडियो मैंने पहले भी डाल रखा है इसके संबंध में। तो टॉप 15 क्वेश्चन कौन से हैं उसको हम कवर करेंगे और देखेंगे। तो चलिए देखते हैं मध्यकालीन भारत का जो इतिहास है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। तो अर-, भारत पर अरबों का पहला सफल आक्रमण कब हुआ? तो नंबर 1 है 712, नंबर 2 है 722, नंबर 3 720, नंबर 4 है 730। तो 712 में जो है अरबों का पहला सफल आक्रमण जो रहता है वह भारत पे होता है। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण किया और अरबों ने सिंध पर 712 में विजय पाई। तो इसका सीधा सा आंसर है 712। नंबर 2 क्वेश्चन कि अरब आक्रमण के समय सिंध पर किसका शासन था? तो नंबर 1 है दाहिर, नंबर 2 है गौरी, नंबर 3 है गजनी, नंबर 4 है जयपाल। तो इसका आप सीधा सा आंसर मारेंगे दाहिर। दाहिर के बारे में अगर बात करें तो अरब आक्रमण के समय सिंध पर हिंदू राजा दाहिर का शासन था और जो अरब आक्रमण का मूल उद्देश्य था वो धन दौलत लूटना तथा इस्लाम का प्रचार प्रसार करना। तो कभी भी ये क्वेश्चन आए कौन शासक था, तो दाहिर। चलिए नंबर 3 पे आते हैं कि गजनी का शासन कहाँ से संचालित होता था? नंबर 1 खुरासन, नंबर 2 लाहौर, नंबर 3 मुल्तान, नंबर 4 काबुल। तो इसका सीधा सा आप आंसर मारेंगे खुरासन, कि गजनी साम्राज्य का जो संचालन था वो खुरासन से होता था। ठीक, नंबर 4 पे आते हैं, चौथे नंबर क्वेश्चन पे कि भारत पर महमूद गजनी ने कितनी बार आक्रमण किए? तो नंबर 1 है 17 बार, नंबर 2 है 15 बार, नंबर 3 है 10 बार, नंबर 4 है 5 बार। तो इसका आप सीधा सा आंसर मार दीजिए 17 बार। अब 17 बार जो आक्रमण हुए उसका मूल उद्देश्य ही जो था वह धन दौलत लूटना था और इस्लाम का प्रचार करना था, जैसा कि ऊपर जो आक्रमण थे उस तरह से ही। चलिए नंबर पाँचवें नंबर क्वेश्चन पे आते हैं कि भारत पर गजनी ने अपना पहला आक्रमण कब किया? नंबर 1 है 1001, नंबर 2 है 1005, नंबर 3 है 1008, नंबर 4 है 1025। ठीक है, तो भारत पर महमूद गजनी ने 1001 में शाही राजा जयपाल के विरुद्ध जो है वह अपना पहला आक्रमण किया था और इसमें जयपाल की जो थी पराजय हुई थी। लेकिन बात अगर आक्रमण की करें तो 1000 में भी जो है गजनी, 1000 ईस्वी में भी गजनवी ने जो है पेशावर के कुछ क्षेत्रों पर अपना नियंत्रण कर लिया था। यानी देखा जाए तो अगर 1000 भी अगर ऑप्शन आ जाता है तो आप 1000 मार दीजिएगा, अगर 1000 नहीं है तो 1001 है, क्योंकि वास्तविक आक्रमण यही था, क्योंकि ये बिल्कुल अंदर तक चला आया था। ठीक है, जो राजा जयपाल थे उनके पास। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं छठे नंबर पे सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनी ने कब आक्रमण किया? नंबर एक है एक हज़ार आठ, नंबर दो है एक हज़ार पच्चीस, नंबर तीन है एक हज़ार एक, नंबर चार है एक हज़ार अठहत्तर ईस्वी। ठीक है, तो इसका सीधा सा आप आंसर मारेंगे एक हज़ार पच्चीस में। ठीक है, एक हज़ार पच्चीस में जो है महमूद गजनवी का सबसे चर्चित आक्रमण था सौराष्ट्र के, यानी जो गुजरात है आज का, वहाँ पर जो सोमनाथ मंदिर है उस पर एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में आक्रमण किया था। और इस मंदिर से जो है उसने जो है बीस लाख दिनार की संपत्ति जो थी वह लूटी थी। ठीक है, चलिए सातवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं कि महमूद गजनी का नगर कोट पर आक्रमण कब हुआ? नंबर एक है एक हज़ार आठ, नंबर दो है एक हज़ार दस, नंबर तीन है एक हज़ार पच्चीस, नंबर चार है एक हज़ार संतानवे। तो इसका आंसर हम सीधा सा मारेंगे एक हज़ार आठ। एक हज़ार आठ में जो है महमूद गजनवी ने जो है नगर कोट पर आक्रमण किया था और यह जो हमला था वह मूर्तिवाद के विरुद्ध पहला महत्वपूर्ण आक्रमण था और जिसमें महमूद गजनवी को जो है वह जीत प्राप्त हुई थी। चलिए सातवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं कि महमूद गजनवी जो है वह किस अवस्था में गद्दी पर बैठा। इसके लिए थोड़ा सा क्षमा चाहेंगे, यहाँ पर नौ सौ संतानवे हो गया है और बाकी चीज़ें। तो महमूद गजनवी जो है वह सत्ताईस वर्ष की अवस्था में नौ सौ संतानवे ईस्वी में जो है वह गद्दी पर बैठा था। तो सत्ताईस वर्ष की अवस्था में नौ सौ संतानवे, कई जगह नौ सौ अंठानवे भी दिया रहता है, तो दोनों को मान लीजिएगा क्योंकि अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग-अलग बुकें लिख दी गई हैं तो खुद ही कंफ्यूजन में वो हैं कि वो क्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि सोमनाथ मंदिर लूट के जाने के क्रम में गजनी ने कितनी बार, गजनी पर किसने आक्रमण किया? तो नंबर एक है जाटों ने, दूसरा है खोखरों ने, सिखों ने, अरबों ने। तो जाटों ने जो है इनके ऊपर आक्रमण किया था। ठीक है, सोमनाथ मंदिर को जैसे ही लूट के ये जा रहे थे अफगानिस्तान की तरफ, तो रास्ते में जब पड़ाव पड़ा था उसी टाइम जाटों के द्वारा आक्रमण कर दिया जाता है और इनके द्वारा जो सोमनाथ मंदिर को लूटा गया रहता है उसमें से भी काफ़ी सारा धन जो है वह लूट लिया जाता है जाटों के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दसवें नंबर पे कि महमूद गजनी का अंतिम भारतीय आक्रमण किसके विरुद्ध था? तो नंबर एक है जाटों के, नंबर दो है खोखरों के, नंबर तीन है अरबों के, नंबर चार है सिखों के। ठीक, तो सीधा सा इसका हम आंसर मारेंगे जाटों के। ठीक है, महमूद गजनवी का अंतिम आक्रमण जाटों के विरुद्ध एक हज़ार सत्ताईस में था। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं ग्यारह नंबर पर कि महमूद गजनी की मृत्यु कब हुई थी? नंबर एक है एक हज़ार तीस, नंबर दो है एक हज़ार सत्ताईस, नंबर तीन है एक हज़ार आठ, नंबर चार है एक हज़ार पच्चीस। तो एक हज़ार तीस में जो है महमूद गजनवी की मृत्यु हो जाती है और एक क्वेश्चन और आता है कि इनकी मृत्यु किन, इनकी हत्या किनके द्वारा की गई थी? तो जाटों के द्वारा। जाटों के द्वारा इनके ऊपर हमला कर दिया जाता है। वो तो उस समय आप जानते हैं सोमनाथ मंदिर लूट के जाते हैं। फिर उसके बाद जो है जाटों के विरुद्ध जो है अभियान चलाते हैं, उसी दौरान जो है जाटों से इनका युद्ध होता है, उसी दौरान इनकी जो है मृत्यु हो जाती है। ठीक है, एक क्वेश्चन और है कि सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला तुर्क शासक कौन था? तो कभी भी ये क्वेश्चन आए तो महमूद गजनवी को जो ही आप टिक करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि महमूद गजनी के दरबार में कौन सा विद्वान रहता था? नंबर एक है अलबरूनी, दूसरा है कैकुबाद, नंबर तीन है अमीर खुसरो, नंबर चार है अबुल फजल। तो अल अलबरूनी जो थे, जो स्कॉलर थे, वह महमूद गजनवी के ही दरबार में रहते थे। चलिए तेरहवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं कि यमीन उद-दौला और यमीन उद मिल्लाह की उपाधि किसे मिली थी? ठीक है, नंबर एक गौरी को, अकबर को, गजनवी, गजनी को, अल्पतगीन को। तो गजनी को जो है यह उपाधि मिली हुई थी। बगदाद के खलीफा जो थे अल आदिर बिल्लाह ने जो है महमूद गजनी के पद को मान्यता प्रदान करते हुए जो है, यानी उसके पद को वैधानिक मान्यता प्रदान करते हुए उसे यमीनुद्दौला तथा यमीनुद्मिल्लाह की उपाधि प्रदान की थी। ठीक, तो इसका आंसर जब भी आए, क्वेश्चन आए तो आप इसको मारिएगा। नंबर तीन गजनवी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं कि गजनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? नंबर एक अल्पतगीन, नंबर दो गौरी, नंबर तीन गजनी, नंबर चार सुबक्तगीन। ठीक है, तो 932 में, ठीक है, 932 में अल्पतगीन ने जो है वह गजनी साम्राज्य की स्थापना की थी और गजनी जो गजनी था, गजनी को राजधानी बनाई। अल्पतगीन की मृत्यु के बाद जो है प्रिस्तगीन जो ने जो है नौ सौ सत, नौ इसी के क्रम में जो है वह शासन किया। लेकिन अल्पतगीन का जो गुलाम तथा दामाद भी था सुबक्तगीन जो था 977 में जो है वो गद्दी पर बैठा और महमूद गजनवी जो था इसी सुबक्तगीन का जो था पुत्र था। तो गजनी साम्राज्य का जो संस्थापक था वो कौन था? तो अल्पतगीन। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं पंद्रहवें नंबर पे कि अल बरूनी, फिरदौसी, उल्वी, फारूकी किसके दरबार में रहते थे? तो नंबर एक है गौरी, गजनी के, अल्पतगीन के, अकबर के। तो इसका आंसर आप मारिए जो है गजनी। महमूद गजनवी के दरबार में कौन कौन से विद्वान रहते थे? तो अल बरूनी, फिरदौसी, उल्वी, फारूकी, ये लोग जो थे इनके दरबार में रहते थे। तो उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें अच्छी लगी होंगी, अच्छे से समझ में आई होंगी। तो अभी नेक्स्ट वीडियो फिर मध्यकालीन इतिहास से रिलेटेड आएगा और उसमें भी टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन ही रहेंगे। कोशिश करेंगे कि और भी क्वेश्चनों को बढ़ाया जाए, लेकिन मीडियम ऐसा रखते हैं कि जैसा ही bihar pcs जे के में आया था, जिस टाइप के क्वेश्चन थे, तो उसी को पैटर्न को देखते हुए इसको बनाते हैं। फिर उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री, फिर एंशिएंट हिस्ट्री, फिर साइंस के क्वेश्चनों को कवर किया जाएगा। तो अभी के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।